Nine how you students last time हमने डिस्कस किया था जो हमारे पास एक पूरा लेयर मॉडल था, ठीक है? फाइव लेयर्स थी और इनकैप्सुलेशन मैंने आपको बताया था कि सारी जो इंफॉर्मेशन होती है सेंडर रिसीवर की, वो सब हिडन होती है just like in the envelope और उसको हम कहते हैं इनकैप्सुलेट करना, यानी कि कैप्सूल जैसे होता है इनकैप्सुलेट इंफॉर्मेशन को कैप्सुलेट एक जगह पे इकट्ठा कर देना। अब इसके बाद आते हैं protocols in TCP IP TCP होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल जैसे आपका मोबाइल है एक, इस मोबाइल का एक को यूज़ करने के लिए या लोगों से कम्युनिकेट करने के लिए आपके पास इसका एक कॉन्टेक्ट नंबर, आप एक नंबर सिम डालते हैं जिसमें नंबर होता है। बिल्कुल इसी तरह से हमारे पास आईपी होता है, जिसे कहते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है? टीसीपी आईपी मॉडल जो होता है उसके अपने प्रोटोकॉल्स होते हैं, हर प्रोटोकॉल जो होता है वो कुछ टास्क परफॉर्म करता है, ठीक है? अब इसके अंदर क्या होता है, सबसे पहला प्रोटोकॉल है एफटीपी, फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। इस प्रोटोकॉल का काम ये होता है कि ये यूज़ होता है फाइल्स को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर या एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर ट्रांसफ़र करने के लिए, ठीक है? एफ़ से ही पता चल रहा है कि फ़ाइल है तो ये एक ऐसा प्रोटोकॉल है या एक ऐसा हमारे पास समझ लें कि लिंक है, ये ट्रांसमिशन मीडियम है, ट्रांसमिशन एरिया है जो जिसको क्या कर रहा है, ट्रांसफ़र कर रहा है एक फ़ाइल को, ठीक है? इसके अंदर क्या होता है कि ये एक फ़ाइल को एक जगह से दूसरी तरफ़ ट्रांसफ़र कर रहा होता है। नेक्स्ट है H T T P. H T T P होता है hyper text transfer protocol. Hyper text जो होता है, मैंने आपको पहले भी बताया था एच टी एम एल में पढ़ाते हुए भी कि हाइपर टेक्स्ट का मतलब होता है मोर देन टेक्स्ट, ऐसा टेक्स्ट जो कुछ मोर देन हो, उसमें एनिमेशन हो, उसके अंदर फर्दर लिंक्स बने हो, आगे पेज से वेरी कर रहे हो, एक से आप दूसरे पेज पे जा सकें, इस तरह की चीजों को यूज करने के लिए हम H T T P protocol use करते हैं। ये हमारे पास यूज होता है डब्ल्यू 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 के लिए, यानी कि world wide wide web, web pages को स्टोर करने के लिए, ठीक है ना, सॉरी सेंड करने के लिए, ट्रांसफर करने के लिए। W W to transfer web pages between a client and a web server. जो वेब सर्वर है, जब आप क्लाइंट उसे कोई रिक्वेस्ट देता है, कोई एड्रेस बार में एड्रेस लिखते हैं किसी भी फाइल, फाइल का, वेब पेज का, तो उसके अगेंस्ट जो वो वेब पेज आपको ट्रांसफर होता है, आपकी स्क्रीन पर, आपके ब्राउजर में आता है, तो वो H T T P hyper text transfer protocol ही की वजह से आता है। And the third one is S P T M, S P T M sorry S M T P, simple mail transmission protocol. ये यूज होता है सिंपल आपकी जो ईमेल्स हैं, जब आपको ईमेल सेंड करते हैं उसमें अटैचमेंट भी होती है, उसमें आप क्या करते हैं पीडीएफ फाइल्स भी सेंड करते हैं। जितनी भी ईमेल्स, ईमेल्स एक यूजर या एक सेंडर जब रिसीवर को भेजता है तो वो एस एम टीपी के थ्रू होती हैं, ठीक है। अब इसके अंदर फर्दर जो टॉपिक आता है वो ये आता है कि नीड ऑफ एड्रेसिंग, एड्रेस की जरूरत क्यों आती है। जाहिर बात है कि जब आपने एक सेंडर को जब तक रिसीवर का कोई एड्रेस, कोई चीज ना पता हो तो वो कैसे अपना एड्रेस नहीं अपने कोई भी मैसेज उसको कन्वे कर सकते हैं। आप तभी अपना मैसेज किसी को भेजेंगे ना, आपको रिसीवर का पता हो। तो एड्रेसिंग, हर एक को एक यूनिक एड्रेस या एक पोर्ट नंबर असाइन किया जाता है जिसके थ्रू एक एप्लीकेशन दूसरे एड्रेस तक जा सकती है और इसी एड्रेसिंग के थ्रू ही डेटा कम्युनिकेट होता है। और इसी के थ्रू हमें क्या, जिस तरह टेलीफोन नंबर हमें चाहिए होते हैं किसी दूसरे से बात करने के लिए, इसी तरह आईपी एड्रेसेस होते हैं जो एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम पे वेरी करते हैं और जो ट्रांसफर करते हैं, चाहे वो आपकी फाइल्स हों, चाहे आपके वो वेब पेजेस हों, चाहे, चाहे वो आपकी ईमेल्स हों। Thank you.